दिग्गज एक्टर सतीश कौशिक का छियासठ साल की उम्र में निधन हुआ। 9 मार्च को वो हमेशा के लिए दुनिया को अलविदा कह गए। सतीश कौशिक के निधन ने उनके परिवार और करीबियों को जिंदगी भर का खालीपन दिया है। शुरुआती पोस्टमार्टम रिपोर्ट में मौत की वजह कार्डियक अरेस्ट बताई गई, लेकिन अब सतीश कौशिक की मौत के मामले में नया मोड़ सामने आया है। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक पुलिस को सतीश कौशिक जिस फार्म हाउस में ठहरे थे वहां से कुछ दवाएं मिली हैं, जिसकी जांच में पुलिस जुटी हुई है। तमाम मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक दिल्ली पुलिस की क्राइम टीम को गुरुग्राम के पुष्पांजलि फार्म हाउस से कुछ दवाएं मिली हैं। सतीश कौशिक मौत वाली रात यहीं ठहरे थे। दरअसल वो अपने दोस्त के निमंत्रण पर गुरुग्राम होली मनाने के लिए आए थे। यहीं देर रात सीने में दर्द उठा और फिर कथित हार्ट अटैक की वजह से उनका निधन हो गया। इस मामले में दिल्ली पुलिस ने जांच शुरू की है। दिल्ली पुलिस तहकीकात कर रही है कि फार्म हाउस पर कौन-कौन था, कब उन्हें अस्पताल ले जाया गया, उन्होंने क्या खाया और क्या पिया। मेहमानों की लिस्ट तक सारे एंगल्स तलाश रही है। अब खबरें ये भी आ रही हैं कि पुलिस को सतीश कौशिक के कमरे से कुछ दवाइयां मिली हैं, जिसमें से कुछ रेगुलर दवाएं शामिल हैं, जैसे शुगर से लेकर गैस तक की दवाएं, मगर कुछ दवाएं ऐसी हैं जिन्हें लेकर पूछताछ होगी। खैर, पुलिस ये साफ कर चुकी है कि अभी तक उन्हें जांच में कुछ भी संदिग्ध नहीं मिला है, न ही एक्टर की बॉडी पर किसी प्रकार का निशान था। फिलहाल पुलिस निष्कर्ष पर पहुंचने से पहले हर छोटी चीज पर बारीकी से ध्यान दे रही है, साथ ही डिटेल पोस्टमार्टम रिपोर्ट का इंतजार कर रही है। सतीश कौशिक जिस फार्म हाउस में पार्टी कर रहे थे वो एक गुटखा किंग का है। किसी ने सपने में भी नहीं सोचा था कि साल 2023 सतीश कौशिक की आखिरी होली होगी। सतीश कौशिक ने 7 मार्च को मुंबई में जावेद अख्तर के घर होली पार्टी अटेंड की थी। इसकी फोटोज उन्होंने इंस्टा पर भी शेयर की थी। मुंबई में दोस्तों संग होली खेलने के बाद सतीश कौशिक ने 8 मार्च को दिल्ली में होली खेली थी। उन्होंने दिल्ली के बिजवासन स्थित फार्म हाउस में अपनी फैमिली के साथ होली मनाई थी। दिन में होली खेलने के बाद आधी रात बारह बजकर दस मिनट पर उन्हें बेचैनी होने लगी। एक्टर ने अपने मैनेजर को सांस लेने में तकलीफ की शिकायत की थी। इसके बाद उन्हें तुरंत फोर्टिस अस्पताल ले जाया गया था। डॉक्टर्स ने सतीश कौशिक को बचाने की काफी कोशिश की, लेकिन, अ, उन्हें नहीं बचा पाए। सतीश कौशिक अपने पीछे पत्नी और 11 साल की बेटी को छोड़ गए हैं। सतीश कौशिक के निधन से उनके जिगरी दोस्त अनुपम खेर को गहरा धक्का लगा। दोनों की दोस्ती 45 साल पुरानी थी। सतीश कौशिक के निधन की खबर सोशल मीडिया पर अनुपम खेर ने ही शेयर की थी। उनके अंतिम संस्कार में अनुपम खेर अपने आंसुओं को नहीं रोक पाए थे। अनुपम खेर ने दोस्त की अर्थी को कंधा दिया था। अनुपम खेर का एक वीडियो भी सामने आया था जिसमें वो सतीश कौशिक के पार्थिव शरीर के पास बैठे थे। वो फूट फूट कर भी रोते नजर आए थे। इस वीडियो पर आपकी क्या राय है, कमेंट बॉक्स पर जरूर बताएं। साथ ही साथ देश दुनिया की तमाम और छोटी और बड़ी खबरों की जानकारी के लिए बने रहें न्यूज नेशन के साथ।